Five yoga poses a girl should practice every day. नमस्ते everyone, welcome to our channel Virendra Strength yoga. My name is Virendra Kumar. तो जैसा आप लोग सुन चुके हैं कि आज जो हम आपको कुछ पांच बेसिक yoga poses बताने वाले हैं जो महिलाओं को, लड़कियों को रोज़ाना प्रैक्टिस करने चाहिए। क्यों लड़कियों को, महिलाओं को रोज़ाना प्रैक्टिस करना चाहिए वो हम आगे अपनी वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेंगे, अपनी वीडियो शुरू करेंगे। पर उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में एक बेल आइकन भी होता है उसको भी प्रेस कर दीजिए, ठीक है, जिससे इन फ्यूचर हम कोई भी नई वीडियो पोस्ट करते हैं अपने चैनल पे वो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाए, ठीक है। तो चलिए वीडियो में हमें हेल्प करेंगी ममता जी। ममता जी आपको पोजेस करके दिखाएंगी और मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा वो किस तरह से हेल्पफुल होती हैं महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए, ठीक है। चलिए ममता जी तैयार है ना? चलिए जी, तो सबसे पहला आसन हम आप लोगों को करके दिखाएंगे वो होगा वक्रासन। वक्रासन कैसे करना है ये हम आपको पूरी टेक्निक बता देंगे किस तरह से करना चाहिए। सबसे पहले तो ये जितने भी आसन हैं आपको खाली पेट करने हैं, तीन घंटे का गैप फास्टिंग कम से कम होना चाहिए, इसीलिए हम बोलते हैं सुबह सुबह अगर योगासन करोगे तो उनसे बहुत फ़ायदा मिलेगा। वक्रासन के लिए आपको क्या करना है ध्यान से देखिएगा, सीधे बैठ जाइए ममता जी। तो देखिए सबसे पहले आपको ऐसे स्ट्रेट बैठ जाना है, पंजों को अपनी तरफ खींचिए, स्पाइन को स्ट्रेट रखना है एकदम सीधा। उसके बाद स्टार्ट करिए अपने लेफ्ट लेग से, लेफ्ट लेग को उठाकर राइट नी के बाहर रख दीजिए। स्टेप समझिए ठीक से। अब आपका जो लेफ्ट नी है उसको राइट एल्बो से अंदर प्रेस करो और राइट हैंड से अपने लेफ्ट एंकल को पकड़ लीजिए। इसको पकड़िए और अपनी बॉडी को ट्विस्ट करना है अपने लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड से जितना ट्विस्ट कर सकते हैं। इस आसन में 30 सेकंड से लेके एक मिनट तक आप होल्ड करिए। तो अभी इस आसन का आप इफेक्ट देखिए आपके कहाँ कहाँ पड़ रहा है। तो महिलाओं के लिए मैंने इसलिए बोला है क्योंकि आज तक क्या हो रहा है, आज के टाइम पे जो महिलाओं में प्रॉब्लम्स हैं, तरह तरह की प्रॉब्लम्स, लड़कियों में तरह तरह की प्रॉब्लम्स बढ़ गई हैं, जिसमें pcod हो सकता है, pcos हो सकता है, या प्रॉब्लम इन कंसीविंग हो सकता है। कंसीव करने में प्रॉब्लम होती है, वो क्यों होती है? क्योंकि उनके ओवेरी में कोई सिस्ट हो जाती है, ओवेरी की प्रॉब्लम होती है, फैलोपियन ट्यूब की प्रॉब्लम होती है, या यूट्रस की प्रॉब्लम होती है। तो उन सभी चीज़ों को आप इसमें एंगेज कर रहे हैं। डाइजेशन के लिए बहुत बढ़िया है और आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए बहुत अच्छा है। तो 30 सेकंड तक आप इसको होल्ड करेंगे। उसके बाद सेम आसन दूसरे पैर से रिपीट करना है, धीरे धीरे वापस दूसरे पैर से रिपीट करके दिखाएंगे।
अब हम इसको आएं।
अभी आपने एक पैर से किया लेफ्ट से, अब राइट लेग को, अपने राइट टो को लेफ्ट नी के बाहर रखिए, पूरा फुट रख लीजिए। बॉडी को पीछे की साइड ट्विस्ट करें और राइट नी को लेफ्ट एल्बो से अंदर प्रेस करते हुए लेफ्ट हैंड से राइट एंकल पकड़ लीजिए। इस तरह से पकड़ के होल्ड करना होता है। जब आप होल्ड कर रहे हैं पूरा एक्सहेल करें, सांस छोड़ें, पेट अंदर करें, थोड़ा और ट्विस्ट करें। इस तरह से सांस छोड़ें, पेट अंदर करें, थोड़ा और ट्विस्ट करें। इस तरह से आपको आसन में 30 सेकंड कम से कम रुकना है।
धीरे धीरे अपने हाथ से पैर को छोड़िए, वापस आ जाइए, दोनों पैर सीधे। तो ये हुआ। तीन तीन बार आप इन आसनों को रिपीट करें। जब आप तीन तीन बार इन आसनों को रिपीट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डाइजेशन की प्रॉब्लम ठीक होने लगेगी, आपका यूट्रस का अगर कोई प्रॉब्लम है या आपको ओवेरी का कोई प्रॉब्लम है, वो सारी प्रॉब्लम्स धीरे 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 आपकी ठीक होने लगेंगी। पहला आसन हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं वक्रासन। दूसरे नंबर का जो आसन है वो होगा चक्की संचालन आसन। ये महिलाओं के लिए बहुत अच्छा है, लड़कियों के लिए बहुत अच्छा है। आप अगर देख, आपने देखा होगा कभी पुराने समय में महिलाएं चक्की से आटा पीसती थी, है ना, और पुराने समय की महिलाओं में रिप्रोडक्टिव सिस्टम की प्रॉब्लम्स भी कम होती थी, ये सिस्ट का प्रॉब्लम इतना ज़्यादा नहीं होता था और नॉर्मल डिलीवरी का रेशियो बहुत ज़्यादा था। बट आज के टाइम पे आप अगर देखें तो वो नॉर्मल डिलीवरी का रेशियो कम हो गया है, सर्जरी की डिलीवरी ज़्यादा हो गई है। तो चलिए अब मैं ये दूसरे नंबर का आसन आपको बता रहा हूँ, चक्की संचालन आसन, जिसमें आपकी ओवेरी, यूट्रस और फैलोपियन ट्यूब्स ट्यूब उन तीनों को आप इन्वॉल्व करते हैं और आपका डाइजेशन तो ठीक होता ही है साथ में। तो चक्की संचालन आसन करने के लिए आप अपने पैरों को जितना आराम से खोल सकते हो उतना खोल के बैठ जाइए, कमर गर्दन सीधी रखिए, दोनों हाथ आगे इंटरलॉक करेंगे पूरी तरह से। और अब अपने दोनों हाथों को अपने पहले तो राइट टो के पास ले जाइए खींच के, जितना आगे ले जा सकते हो, और फिर घुमाते हुए लेफ्ट टो के पास लाएं, फिर पीछे जाएं जितना पीछे जा सकते हो, एल्बो स्ट्रेट रखें, फिर आगे जाएं, इस तरह से घुमाना है। तो पीछे जाते हुए सांस भरना है और आगे जाते हुए सांस छोड़ना है, जितना आगे जा सकते हो। इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल करते रहिए आप। तो देखिए जब आप ये चक्की संचालन आसन करते हैं तो आपकी पूरा पैरों की मसल्स जो होती हैं वो स्ट्रेच होने लगती हैं, आपको दर्द होने लगेगा। तो ये आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाएगा, आपके बैक के लिए बहुत अच्छा है, आपकी बैक की मसल को भी स्ट्रॉन्ग करेगा। पर अगर किसी को बैक पेन रहता है तो इसको ना करे, ठीक है जी। उसके बाद इसी को रिवर्स करें तो 10 टू 15 टाइम आप क्लॉकवाइज कर लीजिए, 10 टू 15 टाइम आप इसको क्लॉकवाइज कर लीजिए। इसके भी बहुत अमेजिंग फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं। तो दो आसन हम आप लोगों को बता चुके हैं, अब हम बात करेंगे तीसरे आसन के बारे में, ठीक है ममता जी। चलिए वापस आ जाइए। अब यहीं से हम तीसरा आसन करने वाले हैं। तीसरे आसन के लिए आप दोनों पैर सीधे कर लीजिए, एकदम दोनों पैर सीधे, और पीछे लेट जाइए। अब उसके बाद हमें जो तीसरा आसन करना है, हम उस आसन का नाम है सेतुबंध आसन। सेतुबंध आसन में आप क्या कर सकते हैं, अपने दोनों एकदम सीधे लेटे हुए हैं, अपने पैरों को मोड़ लीजिए घुटनों से इस तरह से, दोनों हाथ पैरों के दोनों साइड ज़मीन पे रखना है, प्रेस द ग्राउंड, और सांस भरते हुए अपनी बॉडी को ऊपर उठाना है, हिप्स को ऊपर उठाइए जितना उठा सकते हैं, एड़ियां नीचे लगा के रखें और कोशिश करें आपका चिन आपके चेस्ट आपके चिन से लग जाए। तीसरा आसन सेतुबंध आसन। अब इस आसन के मैं आपको फ़ायदे बता देता हूँ। सबसे पहले आपकी बैक मसल को स्ट्रॉन्ग बना रहा है, है ना। आपके पेट पे स्ट्रेचिंग फील होता है, तो पेट पे जो एक्स्ट्रा चर्बी होती है उसके लिए भी बहुत अच्छा है। दो इससे पहले जो दो आसन थे वो भी वेट लॉस में बहुत हेल्प करते हैं, ये आसन भी बहुत हेल्प करता है। तीसरा जो महिलाओं में सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है वो कौन सी प्रॉब्लम है आज के समय पे? थायराइड। प्रेगनेंसी के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा महिलाओं को थायराइड हो जाता है, तो आप देखेंगे it's working on your thyroid gland, ये आपके थायराइड ग्लैंड को भी एक्टिवेट करता है, तो थायराइड के लिए भी बहुत अच्छा है। आपके लंग्स की कैपेसिटी, लंग्स आपके खुल रहे हैं, लंग्स की कैपेसिटी को इंक्रीज़ करता है और आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा है। तो अब धीरे धीरे नीचे चले जाइए, यहाँ पे 30 सेकेंड आप होल्ड करें, 15 से 30 सेकेंड जितनी आपकी कैपेसिटी है, या एक मिनट तक आप होल्ड कर सकते हैं इस आसन को जितना आप चाहें। वापस जाएं, कुछ समय डीप इनहेल एक्सहेल करें, फिर से करें, तो इसको तीन बार आप कम से कम रिपीट करें इस आसन को। आसन नंबर चार, चौथा आसन अब हम बताने वाले हैं महिलाओं के लिए, वो होगा अर्धहलासन। अर्धहलासन का मैं तरीका बता देता हूँ, फिर फ़ायदे में बताऊंगा, तब तक ममता जी आसन करती रहेंगी। तो अर्धहलासन करने के लिए सीधे लेटे हुए हैं, दोनों हाथों को ज़मीन में प्रेस करिए। चाहे तो आप अगर बैक का थोड़ा सा इशू है उनको दोनों हाथों को इस तरह से हिप्स के नीचे भी लगा सकते हैं, टेलबोन के नीचे, एक के ऊपर एक रख के। दोनों पंजों को आप बाहर की साइड खींचिए और धीरे धीरे दोनों पैरों को ऊपर उठा लीजिए 90 डिग्री एंगल तक। यहाँ पे रुक जाना है, ठीक है। अब काफ़ी लोग ये इस तरह से पैर स्ट्रेट नहीं कर पाते हैं, वो पैरों को हल्का सा बेंड कर सकते हैं इस तरह, हल्का सा जितना, पर कोशिश करें एकदम स्ट्रेट रहे, ठीक है। ये स्ट्रेट कर लिया हमने। अब इस आसन के फ़ायदे मैं आपको बता दूं, देखने में जितना इजी आसन लगता है उसके फ़ायदे उतने ही दमदार हैं। महिलाओं को बहुत काम होता है, घर का सारी जिम्मेदारी महिलाएं उठा के रखती हैं, तो अब महिलाओं को इसके कारण क्या होता है, कई महिलाओं को स्ट्रेस भी होने लगता है, बाल गिरने की बड़ी समस्या होने लगती है, और थायराइड का मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, परेशान रहने लगते हैं, कंसंट्रेशन की कमी आ जाती है। तो ये आसन उन सब के लिए हेल्पफुल है। और एक जो सबसे प्रिय होता है महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए, चेहरे पे ग्लो कैसे आएगा, बड़े क्वेश्चन आते हैं, तो ये चेहरे पे ग्लो लाने के लिए भी बहुत बढ़िया है इसमें, क्योंकि आप देखिए ना, ब्लड सर्कुलेशन आपका आपकी बॉडी की साइड जा रहा है, ऊपर से नीचे आपके ब्रेन की साइड, फेस में, आंखों के लिए बहुत अच्छा है। तो ये आसन आप 30 सेकंड करें, फिर धीरे धीरे दोनों पैरों को नीचे ले जाइए। अगर स्ट्रेट ले जा सकते हैं तो स्ट्रेट ले जाएं, धीरे धीरे ले जाना है। स्ट्रेट नहीं ले जा सकते तो बेंड करके ले जा सकते हैं, बट अगर आप स्ट्रेट करके लेके जाएंगे तो आप देखेंगे आपके पेट पे बहुत अच्छा इम्पैक्ट आएगा, तो आपका वेट भी धीरे धीरे कम होने लगेगा। तो इसी तरह से इस आसन को कम से कम तीन से पाँच बार आप दोहरा सकते हैं, ठीक है जी। तो अब उसके बाद मैं पांचवा आसन और आप लोगों को बता देने वाला हूँ। वो पांचवा आसन है सर्वांग आसन। सर्वांग आसन या फिर इसको हम बोल सकते हैं विपरीत करणी मुद्रा, ठीक है। तो उसमें क्या करेंगे, सीधे लेट जाएंगे, और धीरे अपने दोनों पैरों को ऊपर उठा के दोनों हाथों से हिप्स को ऊपर पुश करते हुए इतना यहाँ पे रुक जाना है। अब ये आसन भी किस लिए है? क्योंकि महिलाएं, मैं जैसा अभी बता ही चुका हूँ कि महिलाओं को बहुत काम होता है, घर की सारी जिम्मेदारी महिलाओं पे होती है, तो उनको स्ट्रेस रहने लगता है और बड़ा कंसर्न होता है उनका, मेरे चेहरे पे ग्लो नहीं आ रहा है, आँखें की प्रॉब्लम है, लोगों को आँखों की आँखों की रोशनी कम होने लगती है, थायराइड की प्रॉब्लम है, सबके लिए अच्छा है। क्योंकि देखिए ब्लड सर्कुलेशन रिवर्स जा रहा है पीछे की साइड, अगर आपके बाल गिरने की समस्या वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। आप थोड़ा और ऊपर खींचिए इस तरह से, आपका थायराइड ग्लैंड एक्टिवेट हो रहा है और चेहरे पे आपके ब्लड सर्कुलेशन फ्लो हो रहा है, तो वो धीरे धीरे आपके चेहरे पे भी ग्लो आएगा। फिर धीरे धीरे वापस आइए, दोनों पैर नीचे ले जाइए इस तरह से। तो इस तरह से वापस आना है। तो ये पांच आसन मैंने आपको बताए हैं, जो पांच आसन आपको नियमित रूप से प्रैक्टिस करने चाहिए, तो आप देखेंगे कि आपका जो ओवरऑल हेल्थ है वो पूरी तरह से बदल जाएगी। आप अच्छा महसूस करने लगेंगे, चेहरे पे ग्लो आएगा। तो परेशान मत होना, चेहरे पे ग्लो नहीं आ रहा है तो चेहरे पे ग्लो भी आ जाएगा आप लोगों के। और आपके अगर बाल गिरते हैं, बाल गिरने भी बंद हो जाएंगे। और अगर वेट ज़्यादा है, वेट भी कम हो जाएगा। अगर आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम की कोई प्रॉब्लम है, वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की प्रॉब्लम भी आपको नहीं होगी। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, आप हमें कमेंट में लिख के बता दीजिए अगर किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो। तो चलिए मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।